नमस्का दोस्तों टेक्निक इप्रति की सुप्राणों का बहुत बस्वगत है दोस्तों अगर मैं बात करूँ इंडिया में 5G नेट्वर्क का तो लगबग हम लोग को पता नहीं 5G कब आने वाला क्लियर विजन तो नहीं पता लेकिन अभी बहुत सारे कंपनीज 5G फोन ला र है लेकिन 5G का क्या करने से मार्स प्रोडक्शन में फोन आ सकता है या फिर 5G का 2021 और 22 को क्या फ्यूचर होने मला है आज किस वीडियोग हम लोग डिस्कस करने मला है तो चलिए स्टार्ट करतें आज का वीडियो अगर बात करें तो 5G का स्मार्टफॉन है लेकिन सब्सक्राइब करते हैं तो अगर सब आदमी इसको आफ़र करने सकते हैं अगर एक आदमी दस से बीस अजर का फोन यूज करते रहेगा उसको 5G चाहिए तो 50,000 देगा 5G के लिए बस ये तो अच्छा नहीं है अगर फोन अच्छा है उसमें 5G दिया है तो फोन के लिए पैसा पे करेगा उसको यूज करेगा उसके साथ 5G उसको मिल जाता है लेकिन बस 5G के लिए इतना पैसा इंवेस्ट करना ठीक नहीं है तो इस 50% 5G तो नेटवर्क नहीं है लेकिन 5G फोन यूज कर रहे हैं 4G सिम गिरा के 5G सिम एक 5G स्लोट है लोगे और भी बहुत कुछ सा रहे हैं तो 5G को अगर मास्पटोस में लाना चाहेंगे तो कंपनी जो फोन की इतने सारे ब्रांड से इन लोग को फोकस करना पड़ेगा बजेट फोन फोन अगर यह फोकस करेंगे तो 5G मतलब हर एक बंदा यूज कर सकता है अगर यह फोन दस स दस से पंद्राजर का बीच में या फिर दस से नीचे आठ अजा नौँजर का अंदर यह फाइब जी फोन अगर यह अब लेबल कर दिये तो आप यह मास्रेंज में जा सकता है फाइब जी हर कोई एक्सपिरेंस कर सकता है खरीद के लेकिन ख्लाक्सिव ग्रेड में फाइब फाइब जी देखने को मिलेगा या फिर बड़े-बड़े सीटी में मिलेगा देन हम लोगों सब जागा में अवेलबल होगा स्टार्ट करते हैं 2G से 2G से 3G जाने के लिए वह बहुत टाइम लगा तूजी हम लोग जिसे कीप्यार्ट कॉन में यूज कर रहे थे देन 3G को अब लोग अपग्रेड करने के लिए बहुत टाइम लग गिया कोई मतलब जितने सारे स्मार्टफोन भी 3G फोन आ गया लेकिन सब जागा में अम लोग 3G नेटवर्क नहीं मिल रहता कोई-बड़ा-बड़ा जैसे हाइदराबाद हो गया दिल्ली हो गया मुंबाई हो गया तो हाँ बोलता हूँ कि 4G जितना स्पीड देना चाहिए वो स्पीड प्रोबैड नहीं करता है अगर रहते हैं तो आपको 4G का स्पीड बहुत ही अच्छा मिलेगा लेकिन और भी बहुत सारे जागा है जाग पर 4G हम लोग 3G का स्पीड जैसे यूज कर रहे हैं तो इसके लिए 4G जो मास प्रडक्शन में अभी अभी का अगर मैं बात करूं 4G का तो पूरा जितना जितना भी जाए तो 4G क्याप्चर कर लिया है नेटवर्क कि दर इसू होता है गवरेंच में लेकिन 4G अभी फूली क्याप्चर हो गया है जहां पर इस भी जाए 4G जाए 4G जाए हो गया है 5G एसे अभी होगा या फिर हम लोगों पहले बड़े सीटी में मिलेगा उसके बद एक से दो साल लगेगा हम लोगों पूरा इंडिया को क्याप्चर करने के लिए या फिर बहुत ही जादिस से 4G क्याप्चर कर लेगा ओ तो जब नेटवर्क आएगा हम लोगों पता चल जाएगा तो यह था 5G का देन बात करते हैं इंडिया में तो इंडिया में अगर मैं बात करो 5G नेटवर्क ब्रेंड 5G network band बहुत सरे available है जैसे 3G का बहुत सरे available होता है 4G का भी अभी बहुत सरे different brands available होता है तो अगर मैं बात करो 5G band का तो अभी के लिए जो अगर 5G आता है band तो यह अगर लगाएंगे सब Gigahertz 5G यह अगर 5G का तो यह अगर लगाएंगे तो हम लग 4G जैसे सब यूज कर पाते हैं good coverage में थोड़ा टावर भी रहता है network up-down नहीं होता है net का issue हो सकता है लेकि network up-down नहीं होता है बहुत ही जगा में किक्ता network आता है तो इसके लिए सब Gigahertz 6 Gigahertz 5G अगर लगाते हैं सब 6 Gigahertz 5G तो यह जैसे हम लोग 4G प्रोभाइड करता है network मतलब constant रहता है वह से यह constant रहेगा वरना अगर कुछ अगर मतलब कुछ नया band अगर लगाते है इसमें तो इसको implement करना बहुत ही cost हो जाएगा इंप्लिमेंट अगर cost हो गया तो हम लोग का 5G जो प्याक हम लोग गिराएंगी से 4G में 399 हो गया 149 हो गया वह 599 हो सकता है या फिर 799 हो सकता है तो बहुत बहुत सब्सक्राइबल है 5G का अगर मैं बात करो 5G का एक variation है जहाँ पर हम बोल सकते हैं आप सोच रहेंगे आप इसके लिए आपको सेल ज्यादा इंप्लिमेंट करना पड़ेगा सेल इंबेंट करना पड़ेगा अगर 5G आता है वह 5G फोन आप लेकर रोड में निकल जाते हैं आपका 5G नेटर कट जाएगा या फिर आपका call डिसकनेट हो जाएगा call जाएगा call जाएड मतलब वोल्टी क आपको नहीं हो सकता क्योंकि इसमें अगर इसी जो अच्छा बैंड लगाएगा ज्यादा स्पीड वाला बैंड लगाएगे फोन तो कशली होगा फास्ट बात देन आपका जो प्याग भी कशली हो जाएगा तो सब कि 6 गिगार 5G अभी अगर यह लगा देते हैं तो 4G बैं का 5G फोन अभी आप सुच रहोंगे कि कब आएगा यह तो कुछ लिक्स्रीमर देखने को मिलता है हां दोस्ता यह बहुत ही जल्दी आने वाला है बहुत ही लेस टाइप का अंदर यह इंडिया को आने वाला है रियल्मी का एक को बीफाइप लाइप लिक हो था गीग बेंच पर जहां पर यह 5G नेटवर्क का मीडिया टेक का डायमेंसीट वाला अक्टू चिपसेट लगा है जहां पर यह मतलब यह लिक हुआ है कि विदेन 15-16,000 का अंदरी फाइप फोन आ सकता है 5G बैंड लेके यह दस हजार के विफाइप लाइट है 25 फेफाइप पंदराजर हो जाएगा एसे कुछ हो सकता है यह चोटे-चोटे ब्रांट है टो इनमें से लगा रहता है तो यह मतलब भी चाहेंगा है टो बहुत ही जल्दि 5G फोन ला सकते हैं चांबा नामे तो चल रहा है इंडिया मुखको भी बहुत ही जल्दि आ जाएगा जैसे हम लोग देकने को मिल जाता है तो यह तो गिए 5 फोन लेकिन इंडिया में अगा तो हम लोग इंडिया गौर्मेंट का विक तो मतलब कॉ सब करने के बाद हो उपना ब्यांड देखेंगे कुन सा कंपणी कुन सा ब्यांड यूज करता है एक तो 5G इंडिया में नहीं होगा 2-3 जो चलेगा वो ऑक्सन होने के क्वांन कोण सा ne British करता है जो कि बहुत अच्छा PayPal जेसी करेगा ऑपरेट करेगा तो में चीज है तो में जीज है 3G के डिफेंट डीका डिफेंट में रहता है 4G का डि फाउजी का भी घ्राई रहता है लेकिन डिपेंड कर से कॉंपनी को तो क्वियर करता है वह भी मेंजी जे तो अगर एक smartphone दस से पंद्रा बैंड सपट करता है लेकिन इंडिया में वह बाहर जाता है कोई यह रहता है यह यह पर रुषिया नोई फोन तो फाइप जी जा लेगा उसके लिए भी अलग बैंड लगा एंडाया फोन में लेकिन उधर तो यह था जो कि band मुझे बोल सकते हैं कि उनसा band कैसे लगेगा वो तो थोड़ा time लगेगा लेकिन 5G affordable phone आ जागा जल्दी तो अगर cheapest phone चाहिए 5G तो आपको tailored made 5G phone अगर यह possible हो जाएगा tailored made 5G phone अगर आ गया तो हम लोगो cheapest 5G phone मिल जाएगा 10,000 का range में या फिर 8 से लेके 10,000 का range में तो अगर हम बात करें 5G band का तो अभी आप सोच रहा होंगे जो कि 5G band चल रहा है जैसे OnePlus 8, OnePlus Nord जो भी phone available है तो अभी उनका band N78 band वो यूज करने OnePlus N78 5G band जो कि वो phone में लगा है लेकिन आगे यह band लगेगा या फिर कुछ अलग band change होगा जिससे सब 6 Gigaards 5G तो यह देखने का बात है तो यह band तो support है लेकिन यह band मतलब आगे यह यह यूज होगा इंडिया government यूज करेगा कि नहीं क्योंकि network नहीं आया अब तक तो बोल नहीं सकते कौन सा band चलेगा N78 चलेगा या फिर वो सब 6 Gigaards 5G पर चलेगा वो तो पता चल जाएगा देन यह operational network available कर सकते हैं सब जो पी spread हो सकता है mass production में 5G तो definitely हम लोगो 2021 या तो 22 का अंदर हम लोगो 8000 सी 1010 का 5G फोन मिल जागा अगर tailored mobile phones तो बहुत ही सस्ता संदर हम लोगो 5G फोन मिल सकता है तो बात करता है अभी 4G का जैसे 4G default हो गया default अभी 4G जब जो को भी फोन लेता है उसमें default 4G available रहता है अभी 4G available रहता है हम लोगो 5G भी वैसे 2021 और 2022 को मिल जाएगा जो भी फोन आप लेंगे आपको dual SIM slot 5G available हो जाएगा जैसे 4G में हम लोगों मिला था बोल्टी इसे 5G में भी बोल्टी मिलेगा लेकिन और एक थो निया टेकलोजी लेकर आएगा जो कि यह बात है 5G जब आएगा network तब पता चल जाएगा तो जीओ है एर्टेल है जो भी इतने सारे मतलब टेलिकम ब्रांट है तो यह बहुत ही जल्दी मतलब जीओ तो फिल्ड में लगा रहता है 5G के लिए वह टेस्टिंग कर रहा है यह बहुत जल्दी अपना 4G network 5G network में convert कने माले जो कि अच्छा good coverage देगा क्योंकि इतना 4G मतलब available हो गया ओई network को अगर यह convert कर देते हैं तो बहुत ही जल्दी यह इंडिया में मतलब spread हो सकता है production में तो हम लोग को तो clear cut नहीं पता 5G कब आने वाला clear vision तो नहीं पता देखते हैं यह कब आता है और ऐसा हुआ अगर जीओ ले आया आया अपना सस्ता वाला phone 5G phone जैसे 4G में लाया था live phone अगर यह आ गया तो बहुत ही धमाल मचने माला market में तो बस यह था आज का वीडिय उड़ चलो तो लाइक अशर कना और से मनसाथ और देखते हैं बहुत मता की जै